बी ए टू ओनर्स वाले स्टूडेंट्स बेटा आज जड़ा सिय तो अधूनिक पंजाबी कवीता वाले पेपर दा एक टोपिक करना है ओ है जस्वंत सिंग दीद दी जीवन ते रचना तो आनू पता है कि जस्वंत सिंग दीद दा तो आनू कमंडल काव संग रहा है उदा ल लिए जस्वंत दीद दी जीवन रचना दीद दा जनम शाकोट जिला जिलंदर विखे ग्यारा मार्च उनिसो चुरंजा इस्वी विच्छोया ए जनम तरीक उस दे सर्टिवेट मुताबिक है अते उस दी असल जनम तरीक जो है वो पंज अक्तूबर उनिसो चुरंजा है उ उसने गुर्नानक नैस्टनल कॉलेज नकोदर विखें भी ए पास किति आते नाणही ग्यानने भी पास किति उसने पट्याला उनिवरस्टि पट्याला तो można पंजाब ही याते अम फिल किति आते पीचडी जो है वो गुर्नानक देव उनिवरस्टि अमरा सर्टों पीचडी दिगरी लिती, 1980 विच उसनो जिलंदर दूरदर्शन विच नोकरी मिली, अते ऐस नो पहला जिलंदर रेडियो ते भी ओ नोकरी करदा रहा, आज कल दीद जिलंदर दूरदर्शन विच असिस्टंट डिरेक्टर देवज्जो नोकरी कर रहा है, नून जो है असी जस्वन दो कब हुआ है कोुआया साँ सब्सक्राइब कि आया हुन, जब लुएक कोफ़े मेंो नहीं है सकत स Kobe अर्चाट क कुछिं दिम दों उन एथित वड़ा शोट कोश्चन केड़ा बनदा है कि जस्वान ते दीदने जड़ा अपना साहित तक सफर है वो केड़ी रचना तो शुरू होया कि हूनते देखो तो वड़े कोलो पोर्ट्री दी बुक लगी हो यह वोदी कमंडल पर उने जो है शुरूइच उने कहानिया लिखिया ते उस कहानी संग्रैदा नाम की है एकलप यादना दी शोट कोश्चन बनदा है ते ए बनदा है कि पोर्ट्री लिख दा उन्दसी और शुरूइच के कहानिया लिख दा उन्दसी परंतु कवीता दे खेतर विच अठमे दहाके तो बाद उपरवेश कर दा है हून हून तक मा लगी उन्नी सो असी तो भाद परवेश किता हूने हून तक उस दियां प्रकाशित कावपुस्त का दा वेरवा जो है ओ ऐस तरह है देखो केडियां केडियां कताब बने जस्वंदी दियां बच्चे तो डर्दी कवीता उन्नी सो च्यासी इच लिखियोंने अच दिक की ओधियां दो काव रच नामा दे नाम लिखो ओ तो अनू एथे पता उने चाहिए दिने ओधी पोर्ट्र दियां दो उक्ताब बंदी नाम फिर है दीद कमंडल काव पुस्तक है गिया है ऐस उत्तेवनों दो हजार सात्वीच सहित अकादमी अवार्ड जो है प्राप यां लिखियां से गयां पर पोर्ट्री दी कताब होने सबतों पहले केड़ी लिखी यह भी शोट कोश्चन बन देद वड़ा अचंचेत अवाज आएगी अजे अते कुंडी काव पुस्तकां दे राही उस दी कवीता दा थीमक विकास हुनता है मतलगी वक्वक थीम वद्य पुस्तक तक अपड़ियां एह दी कवीता दा विशा जो है शिखरवल चला जाता है दीदियां रचनामा दा थीमक विकास कि में कि में ओधियां रचनामा दा थीमक विकास होया नुद्जडी ओधी पहली एक कताब है बच्चे तो डर्दी कवीता ओधिच देखो इसका ते रिती रवाजन दा खंडन किता अपने पूर्वजां दे नार समवाद रचा के मलगी सचमुच नहीं रचा के मलगी आपने इमेजिनेशन इच रचा के ना जो प्राणे रिती रवाजने उनना दा खंडन किता तिन्ने पीडियां नू इको था ल्याके आपसी समवाद तिन पीडियां दादा पुत्तर पोत्रा अपने आपनाल समवाद्र चाना प्यार काव अते ओरत मर्दे आपसी समंदा नूँ पेश किता ठीक है ना प्यार वड़ी गल भी किती ते दैशत परे महोल नूँ भी उने जो है पेश किता जड़े महोल नूँ पंजाब हंडा चुक कवी उसनों परंप्रा कवी अपने बच्चे नूँ परंप्रा अती दैशत परे महोल तो जो है दूर रखना चाहंदा है अगली कताब है अचंचेत अचंचेत भी ओधी पोर्ट्री कताब है ओदे पेश का रहा जस्वन दीद अचंचेत काव संग्रह विचला बोता विशा जो है प्यार काव दुवाले रोमेंटिक पोर्ट्री जो है ओदे आड़े दुवाले कुमदा है दीद प्यार विच किसे बंदन सविकार नहीं करदा उस दा प्यार एना बंदना तो पार विचरदा गया किसे भी तरह दे बंदन सविकार नहीं करदा कवी ओरत मर्दी मानसि समझदा होया ओर्त मर्दे जिन्सी समंदानों सहज रूपीच ब्यान करदा है ते ऐस संग्रय विच इस्तों इलावा दीदियां कवितामा दा थीम जो है समय द्वाले भी केंद्री थे मतलगी वोदे आपने आड़े द्वाले भी कुमदा है प्यारतूं अलावा वोदे आपन इस काव संग्रय दी थीमक अध्यान जद्वासी कर दे हां तासी देख दे हां कि एदिच दीद ने आज दे पदार्थवादी युग विच विचर रहे मनुख दी आज दे पोतिक युग विच जड़ा बंदा विचर रहा है ना विचर रहे मनुख दी मांसिक अवस्था ज इस बाहर तो बहुत रोड़ाना शुरू हो गया सी इसकर के द्रवज्च बंद किता हुन फेर हुन पढ़ रही है मैं कित्थों दी पढ़ रही सी कि आवाज आएगी अजे एदे चकी में क्या रहा है जस्मन दीद कि आज दे पदार्थवादी युग विच विचर रहे सी कवस्था ओदे जिंदगी दे रुजे में विच उथल पुथल रुजाना जीवन इस जड़े रुजेवे उन देने उना दी उथल पुथल अते अंतर मन अंदर चल दे ख्यालां विच जकड़या होया मनुख उने आवाज आएगी अजे कहानी संग्राइच पेश किता है इस तो लावा सब तो वद महत पुण थीम जड़ा दीद ने पेश किता है ओ है आज दे पुझीवादी युग अंदर आज दे जड़े अमीर लोकां दा जड़ा युग है ओ दे अंदर विच रहे मनुख मशीनी करन दे प्रबाव अदीन हन अते ओ रिष्तियां दे एहसास द्वास सक्षण हुख यि रिष्तिया दा मुल पाके उनानों खरीदन कोशिश कर रहा हुए ने पोतिक सुक शुविदामा पंदे ज्यादा वद जानते कारन जो है रिष्तिय जड़ेनी ओ फिक के पेघए ते उनानों खरीदन कोशिश कर रहे ने एदे ची तुसे रूसी देखो बड़ी कार्दे मांगे जिन्नी बड़ी कार्द होगे उनने बड़ी कारी जो है कुड़ी जाएगी ये सारी अगला ते ऐस उते व्यंग भी कसदा है जस्वंत दीद दा अगला जड़ा काव संग्रया है कुंडी दीद दा चोथा काव संग्रया है जिस विच दीद उना रो रितां अते संस्कारां दा खंडन करके उना तो पार जान लई केंदा है संस्कारां अते रो रितां तो जो है पार जान लई केंदा है इस काव संग्रया विच सब तो बधमहत्तपूरण और थीम ओ अतीत मुखी यादा विच प्राणिया यादा विचूं समेधी पहचान अपने आवधी पचान करनी अपने ये प्राणिया यादा इच्चों अते समेधा कर है अपने आवधा कर जेड़ा की मनुखदे अंदर पया होया उस दी मानसिकता नू बार बार चंजोड़ी रगदा है साडी अंदर कुछ ना कुछ मयाय पयाउं दय हैं जड़ा सानू बार बार किसी ना किसी गाल पीछे चंजोड़दा है फिर है जड़ा कावसंग्रहान अप्रण अवतार सिंग धीद्लि इंतल अध्यतम कोमंडला नुं छोंदी नजरां ती मैंस्टी आस Whenever आ के यू रहसवाद वाल भी रुचीत को जानता है work कमंडल पुस्तक विच मुछा की यादभा संसकारा मद वर기 जीवन जाच if मादवरगी जीवन जाच अते ओरत मर्दे समंदानों पेश कर दा यह सारे विशे ने जदो तु अनुक मंडल पुस्तक दे विशे आ जानना बिटा की विशा वस्तू की है कमंडल पुस्तक दा ते तुसी सारे मुहबत जो है मुहबत उने केड़ी पोर्टरिच केड़ी कवित दा इसवें पोर्टर्य केड़ी किति है और जास्वंत दीद ने ठीक ना ओस पौर्टरिच भिषज गेंगेच नहीं किती है उना बार गआल करके ओस पोर्टरिच ना लिखो फिर है पुर्ख अतीत मुख्य यह थाना सारे रगरी तुसी लिखना हों दा है कि और विशे अल अध्यात्मिक तदा रा अक्तियार कर दा है ज़िए अंदर जो है दीद दे अंदर इक डर चलता है जिस करके उस डरतों बचन दे लई उपरमात्मा वल्दा रहस्वाद वलदा रस्ता जो है उपकड़ दा है मैं पतर कदे समझोते विच नहीं बज़ता ते अपने आपने कविता धी जडियों धी कवितामाझती कताब है जए तो नू लगई नष्ट संघ हर्ष अते सफर करदा हुए आपनी पहचान आते आपनियां जड़ादी तलाश करदा है जश्वान दीड ऐस पुस्तकिछ कमंडर इच शैरी जीवन विच रहने हुए उस दी यादां विच पिंड वसे हुए है तुसी देखोगे बहुत वदिया चोटिया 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 कवितामा जडियाने कमंदल पूस्तक इच देखननों मिल दियाने जीद जो है अपने पिंडनों विए याद करदा है फिर है दीद दी रचना दा कलापक वालगी के होजाई कवितामा ने structure के होजाई है ओधिया कब दे चोटी कवीता कदे लंबी कवीता कदे लिखेगा ती ऐसन तो ने आपने विचारदी पेशकारी लई व्यंग आत्मक नाट की जुगत पर्दानों है ते नाट की जुगता समंदी जुगत तनाव जुगत अते प्रशनोत्री जुगत अते संबोधनी शाली भी किते किते जो है एदी पोर्ट इच वेखणनू मिल दी है ए तेसी की बिटा उदी कावकला किस तरह दी जो है ते हुन एक गालत वनुदस्दिया की ओदी तुसी जो है उदी तुसी जो है है जड़ी पोर्ट वरी लेंगविज वरती आगिया ना वह स्पाशा विच हिंदी अंग्रेजी आते उर्दू फार्सी दे शबद उन्हें बहुत वरते ने उन्हें एक काम जड़ा तुसी आथे करना है कि मैं नहीं किता हो या तुसी जड़े भी उन्हें आपनी मंडल संगीत तत उत्ते निर्बर कर दी है पोर्ट लेंग बड़ा जरूरी है कि ओदे चिक जो है लै ओए ओदे चिक फलो है चंद लै रिदम तुकांत ते अनुप्रास पाशाई जुगता दी वरतों रही कवीता विच संगीत पैदा हुंदा है पोर्ट चिक इस तरह लै पैदा तो मिल दी है उन्हों एत्थे भी तुसे कम करना है ओदी पोर्ट दा एक्जामपल देने है गिने दो तीन एक्जामपल तुसे ओदी पोर्ट दे अथे दा हुए फिर बस देख देए लास्ट चिक जस्वांत दीदी काव रचनामा जित्थे जिन्दगी दे गंबीर विशा नुचो के बड़े गंबीर विशे जड़े ने दीद चुनदा है अपनी पोर्ट लेई नुचो के मनुखी मान दी पटकन अते रहस्ता नूँ खोल दी है ओदी पोर्ट दी मनुखी मान साड़ा किदर किदर पटकदा है ते मनुखी मान दे केड़ केड़े रहस्तने उन्हा वदिया एग्जामपल एड़ करने ने शबद बुनती दे पक्खों जटिलता दा रूप तारन कर देने उदे शबद कर दे होए नवे अर्थ संचार दियां समस्यावानू भी पैदा कर देने ते फिर सिटे वज्जों असियाग सकते हां कि जस्वांत दीद समकाली पंजाबी कवीता दे खेतर वीचे एक उगा कवी है जस्वांत दीद एकला प्यादा दी कहानी संग्रया राई आपना साहितक शफर शुरू कर दे होए साधी चोली वीच पंज काव संग्रया पाउंदा है उन्हों ए भी एक शोट कोश्चन आई चों आ जान दे तुमानू किन्ने टो जाना अपनी कापियां थे पोर्ट तो अनू मैडम करवा ही देंगे ते पोर्ट देखतार वीचों एक्जामपल जरूर एड़ करने ने एड़िच ओके थैंक्यू